8 सितंबर को प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस, वर्ल्ड लिटरेसी डे WLD मनाया जाता है। यूनेस्को के द्वारा उन्नीस में इस दिवस की स्थापना की गई थी। उन्नीस सौ सड़सठ से प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय साक्षर साक्षरता दिवस मनाया जाता है। इस बार की जो थीम है साक्षरता दिवस की, वह है बहुभाषी शिक्षा को बढ़ावा देना, आपसी समझ व शांति के लिए साक्षरता। आपसी समझ और शांति के लिए साक्षरता। दुनिया का सबसे अधिक साक्षरता वाला देश यूनेस्को के अनुसार कौन है? फिनलैंड है, जहाँ 100 प्रतिशत साक्षरता है। न सिर्फ़ प्राथमिक और माध्यमिक स्तर पर, बल्कि उच्च स्तर पर भी साक्षरता विश्व में सर्वाधिक है फिनलैंड की। भारत की बात करें तो भारतीय राष्ट्रीय सर्वेक्षण के अनुसार भारत में साक्षरता दर 2011 में शिक्षा मंत्रालय ने हाल में एक रिपोर्ट दी है, चूँकि 2011 के बाद से जनगणना नहीं हुई है तो जो विभिन्न रिपोर्ट्स हैं मंत्रालयों के विभागों की, उनके आधार पर भी हम इन आंकड़ों को देखेंगे, एग्ज़ाम में आ सकते हैं। तो शिक्षा मंत्रालय ने जो हालिया आंकड़े दिए हैं कि वर्ष 2011 की स्थिति में 2022 में क्या स्थिति हो गई है, भारत की तुलनात्मक अध्ययन में प्रकाश में आया है कि भारतीय, भारत में साक्षरता दर 2011 में जो तिहत्तर प्रतिशत थी, वो 2022 में बढ़कर कितनी हो गई है? सतहत्तर दशमलव सात प्रतिशत हो गई है। 77.7 परसेंट हो गई है, जो कि वैश्विक साक्षरता दर, जो कि यूनेस्को ने, ने कहा है छियासी दशमलव पाँच प्रतिशत, उससे कम है। वैश्विक साक्षरता दर से भारत की जो साक्षरता दर है 2022 में वो कम है। भारत में सतहत्तर दशमलव सात प्रतिशत साक्षरता में से पुरुष साक्षरता दर कितनी है? चौरासी दशमलव सात परसेंट। वहीं महिला साक्षरता दर कितनी है? सत्तर दशमलव तीन परसेंट। तो वैश्विक महिला साक्षरता अगर हम बात करें तो उन्यासी परसेंट है, जिससे कि ये काफी कम है महिला साक्षरता। सबसे कम साक्षरता दर बिहार में है इकसठ दशमलव आठ। दूसरे स्थान पे अरुणाचल प्रदेश है पैंसठ दशमलव तीन परसेंट। तीसरे स्थान पे राजस्थान है छियासठ दशमलव एक परसेंट। ग्रामीण साक्षरता दर कितनी है भारत की? सड़सठ दशमलव सात सात परसेंट। शहरी साक्षरता दर कितनी है? चौरासी दशमलव एक एक परसेंट। ठीक, सर्वाधिक साक्षरता भारत में केरल में है चौरानवे परसेंट। लक्षद्वीप दूसरे स्थान पे आता है इक्यानवे दशमलव आठ पाँच परसेंट। मिजोरम तीसरे स्थान पे है इक्यानवे दशमलव तीन तीन परसेंट साक्षरता के साथ।
उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में भारत की पहली सिलिकॉन कार्बाइड सुविधा का आरंभ किया गया है। वहाँ के मुख्यमंत्री मोहन चरण मांझी के द्वारा इस सुविधा का उद्घाटन किया गया। भारत की पहली सिलिकॉन कार्बाइड सुविधा होगी है। विदेशी मुद्रा भंडार भारत की जो स्थिति है वर्तमान में छह सौ तिरासी दशमलव नौ आठ सात बिलियन डॉलर के रिकॉर्ड स्तर पर भारत का विदेशी मुद्रा भंडार पहुँच गया है। पेरिस पैरालंपिक 2024 शुभंकर क्या था इसका? फ्रीज था। फ्रीजियन कैप वहाँ की स्वतंत्रता का, वहाँ की संस्कृति का जो प्रतीक रही है, उसको इस बार शुभंकर रखा गया। यह पेरिस में आयोजित हुआ। आदर्श वाक्य क्या था इसका? गेम्स वाइड ओपन, जिसको फ्रेंच में कहेंगे ऑरोन्स ग्रैंड लेस ज्यूक्स। कुल चार हजार चार सौ तिरसठ एथलीटों ने इसमें भाग लिया। 22 खेलों की पाँच सौ उनचास स्पर्धाओं को, इवेंट्स को इसमें शामिल किया गया। उद्घाटन 28 अगस्त को कहाँ पर किया गया? प्लेस डे ला कॉनकॉर्ड में राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों के द्वारा। समापन 8 सितंबर 2024 को हुआ स्टेड डी फ्रांस में। भारतीय दल की अगर बात करें तो भारत 12 खेलों के लिए चौरासी लोग भारत से भेजे गए थे। उद्घाटन समारोह में जो भारतीय ध्वजवाहक थे भाग्यश्री जाधव और सुमित अंतिल थे। वहीं समापन समारोह में जो भारतीय ध्वजवाहक रहे हरविंदर सिंह और प्रीति पॉल रहे। भारत का अब तक का सर्वश्रेष्ठ पैरालंपिक प्रदर्शन यह रहा, जहाँ भारत ने 29 पदकों के साथ 18वीं रैंक हासिल की, जिसमें सात गोल्ड, नौ सिल्वर और तेरह कांस्य पदक रहे। 2020 में भारत का जो अब तक का, इसके पहले का सर्वश्रेष्ठ ओलंपिक, पैरालंपिक जो खेल रहा था, 19 पदक भारत ने उसमें जीते थे, जिसमें पाँच स्वर्ण था, आठ रजत और छह कांस्य थे। इनको मिलाकर भारत 24वें पायदान पे था रैंकिंग में। तो हर दृष्टि से भारत का इस बार अच्छा प्रदर्शन रहा। वर्ष 2024 में स्वर्ण पदक जीतने वाले जो खिलाड़ी हैं, अवनी लेखरा एकमात्र महिला खिलाड़ी इस श्रेणी में जिन्होंने स्वर्ण पदक जीता। निशानेबाजी में 10 मीटर एयर राइफल में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता। पिछले वर्ष या पिछली बार जो 2020 का पैरालंपिक गेम हुआ था, उसमें अवनी लेखरा ने दो पदक जीते थे। इस तरीके से यह इनका तीसरा पैरालंपिक पदक था। ऐसा करने वाली पहली भारतीय महिला एथलीट बन गई हैं। नितेश कुमार ने पुरुष एकल बैडमिंटन में ऐतिहासिक स्वर्ण पदक जीता। सुमित अंतिल ने भाला फेंक में लगातार, चूँकि पिछले पैरालंपिक में भी इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था भाला फेंक में, इस बार भी फेंका एफ सिक्सटी फोर सीरीज में जो इवेंट का नाम था उसमें। हरविंदर सिंह ने तीरंदाजी में स्वर्ण पदक जीता, जो तीरंदाजी में भारत का पहला स्वर्ण था। धर्मवीर सिंह और प्रवीण कुमार इन दोनों ने भी इतिहास रचते हुए क्लब थ्रो और ऊँची कूद में स्वर्ण पदक जीते। नवदीप सिंह ने भाला फेंक में हालाँकि ये दूसरे स्थान पर रहे थे, लेकिन ईरान के सादेग बेत सयाह उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया, गोल्ड उनको जाता, लेकिन डिस्क्वालीफाई होने पर नवदीप सिंह का जो सिल्वर मेडल था उसको अपग्रेड करके गोल्ड मेडल हो गया। इस तरह से नवदीप सिंह को गोल्ड मेडल मिला। भाला फेंक एफ़ फोर्टी वन अर्थात जो छोटे कद के लोग होते हैं उनकी स्पर्धा होती है। आपको बताएँ कि ईरान के सादेक बेसयाह ये डोपिंग के कारण बाहर नहीं हुए हैं, बल्कि ये एक बहुत ही कह सकते हैं आपत्तिजनक एक ध्वज फहरा रहे थे इनकी हरकतों की वजह से। आचार संहिता का उल्लंघन के मामले में दोषी मानते हुए इनके गोल्ड मेडल को छीन लिया गया, इनको डिस्क्वालीफाई कर लिया कर दिया गया। पैरालंपिक खेलों का आरंभ दोस्तों 1960 में रोम से हुआ था, जहाँ 23 देशों ने इसमें हिस्सा लिया था। शीतकालीन पैरालंपिक, जो शीतकालीन पैरालंपिक होते हैं 1976 से इनकी शुरुआत हुई थी। भारत ने सबसे पहले 1972 में पैरालंपिक खेलों में मेडल जीता था, जिनकी चंदू चैंपियन करके एक मूवी भी आई थी, आपको याद होगा। वही उसी की कहानी है उस खिलाड़ी की जिसने पहला पैरालंपिक खेल में पदक जीता था ओलंपिक में भारत के लिए। अंतर्राष्ट्रीय पैरालंपिक कमेटी 22 सितंबर उन्नीस सौ नवासी को इसकी स्थापना हुई थी। वान जर्मनी में इसका मुख्यालय है, वर्तमान अध्यक्ष इसके एंड्रयू पार्सन्स हैं। पदक तालिका की बात करें तो सर्वश्रेष्ठ पायदान पे चीन काबिज रहा, चौरानवे स्वर्ण पदक सहित 220 पदक इसने जीते। ब्रिटेन दूसरे स्थान पर रहा, उनचास स्वर्ण पदकों के साथ 124 पदक इसने जीते। इस तरह से चीन का एक प्रकार से इसमें एक तरफा बोलबाला रहा। अमेरिका ने 36 स्वर्ण सहित 105 पदक जीते। नीदरलैंड ने 27 स्वर्ण सहित छप्पन पदक जीते। ब्राजील ने 25 स्वर्ण सहित नवासी पदक जीते। प्रीति पॉल ने वुमेन्स 100 मीटर व 200 मीटर रेस में दो कांस्य पदक इस ओलंपिक में जीते। तो ये एक रिकॉर्ड इन्होंने इस ओलंपिक में एकमात्र महिला रही या एकमात्र एथलीट रही भारत की तरफ़ से जिन्होंने दो पदक जीते इसमें। अवनी लेखरा जिन्होंने दो पदक पिछली बार जीते थे, इस बार एक पदक जीता इन्होंने, वो भी स्वर्ण पदक जीता। ये इनका तीसरा ओलंपिक मेडल था। हरविंदर सिंह ने तीरंदाजी में भारत के लिए पहला गोल्ड जीता। क्रिस्टियानो रोनाल्डो 900 कैरियर गोल करने वाले, इसमें अंतर्राष्ट्रीय और क्लब गोल जितने वो खेलते हैं तो अंतर जो उनके व्यक्तिगत गोल हैं 900 पार करने वाले पहले खिलाड़ी बन गए, पहले फुटबॉलर बन गए। रणधीर सिंह पूर्व निशानेबाज हैं भारत के, इनको एशियाई ओलंपिक परिषद का पहला अध्यक्ष भारतीय बनाया गया है। तो पहले भारतीय अध्यक्ष हैं एशियाई ओलंपिक परिषद के अध्यक्ष बनने वाले।
यागी चीन में आया सुपर टाइफून है, दक्षिण चीन सागर में यह उत्पन्न हुआ है और दक्षिण चीन सागर के जो तटीय देश हैं, वियतनाम, लाओस भी इससे प्रभावित हुए हैं। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।